चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे एनसीईआरटी कक्षा सातवीं की हमारा पर्यावरण के नाम से जो आपकी बुक्स है उसे देख रहे हैं। तो इसमें अभी तक हम लोग पांच चैप्टर आपके खत्म कर चुके हैं। ये आपका छठवां चैप्टर है, प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य जीवन। याद रखिए आप लोग, इसमें आप लोगों को बड़े धैर्य के साथ पढ़ना है, क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी शब्द नहीं होगा जो आपको समझ में ना आए। अगर आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ते हैं मन लगाकर, तो सभी आपके जो भी आपके टर्म्स होते हैं, जो भी कॉन्सेप्ट होते हैं, सब क्लियर हो जाते हैं एक ही बार में लगभग। ठीक है, तो अच्छे से देख लीजिएगा। सलीमा अपने ग्रीष्म शिविर से बहुत उत्साहित थी। अपने सहपाठियों के साथ वह हिमाचल प्रदेश में मनाली देखने को गई थी। उसे सब स्मरण था कि बस जैसे जैसे चढ़ाई पर जा रही थी तो वह स्थलाकृति एवं प्राकृतिक वनस्पति के बदलते रूपों को देखकर कितनी हैरान हो रही थी। गिरिपाद में स्थित साल सागवान के घने वन धीरे धीरे आदर्श हो गए तथा पर्वत की ढलानों पर पतली नुकीली पत्तियों तथा शंक्वाकार वितान लंबे वृक्ष दिखने लगे। उसे पता चला कि वे शंकुधारी वृक्ष थे। लंबे वृक्षों पर खिले लाल लाल फूलों पर उसका ध्यान गया। वे रोडोडेंड्रोन के थे। मनाली से आगे रोहतांग दर्रे तक के रास्ते में उसने देखा कि भूमि छोटी छोटी घास एवं कुछ स्थानों पर बर्फ से ढकी थी। सलीमा के अवलोकन से हम अनुमान लगा सकते हैं कि स्थल की ऊंचाई एवं वनस्पति की विशेषताएं एक दूसरे से संबंधित होती हैं। ऊंचाइयों में परिवर्तन ऊंचाई में परिवर्तन के साथ जलवायु में परिवर्तन होता है तथा इसके कारण प्राकृतिक वनस्पतियां से भी बदलाव आता है। वनस्पति की वृद्धि तापमान एवं नमी पर निर्भर करती है। इसके अलावा यह ढाल एवं मिट्टी की परत की मोटाई जैसे कारकों पर भी निर्भर करती है। इन घटकों में अंतर के कारण किसी स्थान की प्राकृतिक वनस्पति की सघनता एवं प्रकार में भी परिवर्तन होता है। आमतौर पर प्राकृतिक वनस्पतियों को निम्न तीन मुख्य श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है। वन, जो वृक्षों के लिए उपयुक्त तापमान एवं परिपूर्ण वर्षा वाले क्षेत्रों में उगते हैं। इन कारकों के आधार पर सघन एवं खुले वन विकसित होते हैं। दूसरा है घास स्थल, जो मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होते हैं। फिर है आपके कांटेदार झाड़ियाँ। कांटेदार झाड़ एवं झाड़ियाँ केवल शुष्क शुष्क क्षेत्रों में पैदा होते हैं। सलीमा हिमाचल प्रदेश की यात्रा का अपना यह अनुभव अपने पिता को बता रही थी। उसके पिता विश्व के विभिन्न स्थानों पर जा चुके थे। उन्होंने सलीमा को विभिन्न महाद्वीपों के विभिन्न भागों में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के बारे में बताया। उन्होंने उपध्रुवीय प्रदेशों में शंकुधारी वन, रेगिस्तानों में कांटेदार झाड़ियां, ये आपकी कांटेदार झाड़ियां हुई, आदि प्रदेशों में घने उष्णकटिबंधीय दृढ़ काष्ठ वनों के बारे में कई अन्य जानकारियां दी। सलीमा समझ गई कि हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रों में लगभग सभी प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती जो भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर मिलती हैं। प्राकृतिक वनस्पतियों के प्रकार में बदलाव का मुख्य कारण जलवायु का बदलाव है। आइए हम विश्व की विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियों, उनके गुण एवं वहां प्रवास करने वाले वन्य जीवों की जानकारी प्राप्त करते हैं। वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। इन वनों को उष्णकटिबंधीय वर्षा वन भी कहते हैं। ये घने वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंधीय के पास पाए जाते हैं। ये क्षेत्र गर्म होते हैं एवं पूरे वर्ष यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है। चूंकि यहाँ का मौसम कभी शुष्क नहीं होता है, इसलिए यहाँ के पेड़ों की पत्तियां पूरी तरह नहीं झड़ती हैं, इसलिए इन्हें हम लोग सदाबहार कहते हैं। काफी घने वृक्षों की मोटी वितान के कारण दिन के समय भी सूर्य का प्रकाश वन के अंदर तक नहीं पहुंच पाता है। आमतौर पर यहाँ दृढ़ काष्ठ वृक्ष जैसे रोजवुड, आबनूस, महोगनी आदि पाए जाते हैं आपके। ये आपकी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। एनाकोंडा विश्व का सबसे बड़ा सांप है। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाया जाता है। यह मगर जैसे बड़े जानवरों को मारकर खा सकता है एनाकोंडा, ठीक है। फिर आता है आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन मानसूनी वन होते हैं जो भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, मध्य अमेरिका के बड़े हिस्सों में पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में मौसमी परिवर्तन होते रहते हैं। जल संरक्षित रखने के लिए शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष पत्तियां झाड़ देते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले दृढ़ काष्ठ वृक्षों में साल, सागवान, नीम तथा शीशम है। दृढ़ काष्ठ वृक्ष फर्नीचर, यातायात, निर्माण सामग्री बनाने के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। इन प्रदेशों में आमतौर पर पाए जाने वाले जानवर बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर, बंदर आदि हैं। ये आपका बाघ हो गया, ये आपकी उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन हो गया, गोल्डन लंगूर हो गया है। फिर आता है आपका शीतोष्ण सदाबहार वन।
शीतोष्ण सदाबहार वन मध्य अक्षांश के तटीय प्रदेशों में स्थित है। यह सामान्यतः महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर पाए जाते हैं, जैसे आपके दक्षिण पूर्व अमेरिका, दक्षिण चीन, दक्षिण पूर्व ब्राजील। यहाँ बांज, चीड़, यूकेलिप्टस जैसे दृढ़ एवं मुलायम दोनों प्रकार के पेड़ पाए जाते हैं। शीतोष्ण सदाबहार वन। फिर आता है आपका शीतोष्ण पर्णपाती वन। उच्च अक्षांशों की ओर बढ़ने पर अधिक शीतोष्ण पर्णपाती वन मिलते हैं। ये उत्तर पूर्वी अमेरिका, चीन, न्यूजीलैंड, चिली एवं पश्चिमी यूरोप के तटीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। ये अपनी पत्तियां शुष्क मौसम में झाड़ देते हैं। यहाँ पाए जाने वाले पेड़ हैं आपके बांज, एस बीच आदि। हिरन, लोमड़ी, भेड़िए यहाँ के आम जानवर हैं। फिजेंट तथा मोनाल जैसे पक्षी भी यहाँ पाए जाते हैं। ये आपका फिजेंट हो गया, ये आपका मोनाल हो गया। शीतोष्ण पर्णपाती वन में। फिर है आपके भूमध्य सा, सागरीय वनस्पति। आप जान चुके हैं कि महाद्वीपों के पूर्व एवं उत्तर पूर्व किनारों के अधिकांश भाग शीतोष्ण सदाबहार एवं पर्णपाती पेड़ों से ढके हैं। महाद्वीपों के पश्चिमी एवं दक्षिण पश्चिमी किनारे भिन्न हैं। या भूमध्य सागरीय वनस्पतियां पाई जाती हैं। यह अधिकतर यूरोप, अफ्रीका एवं एशिया के भूमध्य सागर के समीप वाले प्रदेशों में पाई जाती हैं, इसलिए इसका यह नाम पड़ा। ये वनस्पतियां भूमध्य सागर के बाहरी प्रदेशों जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया, दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिण पश्चिमी दक्षिणी दक्षिण अमेरिका, दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में भी पाई जाती हैं। इन प्रदेशों में गर्म शुष्क ग्रीष्म एवं वर्षा वाली मृदु शीत ऋतुएं होती हैं। इन क्षेत्रों में आमतौर पर संतरा, अंजीर, जैतून एवं अंगूर जैसे नींबू वंश सेक्टर्स के फल पैदा किए जाते हैं, क्योंकि लोगों ने अपने इच्छानुसार कृषि करने के लिए यहाँ की प्राकृतिक वनस्पति को हटा दिया है। यहाँ वन्य जीवन कम है। ये आपका भूमध्यसागरीय प्रदेशों में अंगूर के बाद। भूमध्यसागरीय वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं। उनकी मोटी छाल एवं पत्तियां वाष्पोत्सर्जन को रोकती हैं। भूमध्यसागरीय प्रदेश को फलों की कृषि के कारण विश्व का फलोद्यान भी कहा जाता है। फिर है आपका शंकुधारी वन। उत्तरी गोलार्ध उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों पचास डिग्री से सत्तर सत्तर डिग्री में भव्य शंकुधारी वन पाए जाते हैं। इन्हें हम लोग टैगा भी टैगा वन भी कहते हैं।
ये वन अधिक ऊंचाइयों पर भी पाए जाते हैं। इन्हीं वृक्षों को सलीमा ने हिमा हिमालय में प्रचुर मात्रा में देखा था। ये लंबे नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्ष होते हैं। इन वृक्षों के काष्ठ का उपयोग लुगदी बनाने के लिए किया जाता है, जो सामान्य तथा अखबारी कागज बनाने के काम आती है। नरम काष्ठ का उपयोग माचिस एवं पैकिंग के लिए, बक्से बनाने के लिए भी किया जाता है। चीड़, देवदार आदि इन वनों के मुख्य पेड़ हैं। यहाँ सामान्यतः रजत लोमड़ी, मिंक, ध्रुवीय भालू जैसे जानवर होते हैं। तो रूसी भाषा में टैगा का अर्थ होता है शुद्ध या अनछुआ, याद रखना। ये आपके शंकुधारी वन हो गए, ये आपके हिमा हिमाच्छादित शंकुधारी वन हो गए। फिर है आपके घास स्थल। उष्ण कटिबंधीय घास में स्थल। ये वन भूमध्य रेखा के किसी भी तरफ उग जाते हैं। भूमध्य रेखा के दोनों ओर से उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों तक फैले हैं। यह वनस्पति निम्न से मध्य वर्षा वाले क्षेत्रों में पैदा होती है। ये घास काफी ऊंची, लगभग तीन से चार मीटर की ऊंचाई तक बढ़ सकती है। अफ्रीका का सवाना घास स्थल इसी प्रकार का है, याद रखना। अफ्रीका का सवाना घास स्थल आपका उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। सामान्य रूप से उष्णकटिबंधीय घास स्थल में हाथी, जेबरा, जिराफ, हिरण, तेंदुआ आदि जानवर पाए जाते हैं। यह आपका उष्णकटिबंधीय घास का मैदान। फिर है आपका शीतोष्ण घास मैदान। ये मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों, महाद्वीपों के भीतरी भागों में पाए जाते हैं। यहाँ की घास आमतौर पर छोटी एवं पौष्टिक होती है। शीतोष्ण प्रदेशों में सामान्यतः जंगली भैंस, बाइसन, एंटीलोप आदि पाए जाते हैं। फिर है आपकी कंटीली झाड़ियाँ। शुष्क रेगिस्तान जैसे प्रदेशों में पाई जाती हैं। उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर पाए जाते हैं। तीव्र गर्मी एवं बहुत कम वर्षा के कारण यह वनस्पतियां की वनस्पतियों की कमी रहती है। विश्व के मानचित्र पर रेगिस्तानी प्रदेशों को चिन्हित करें आप। क्या आप भारत के बड़े रेगिस्तान का नाम बता सकते हैं? यदि आप ध्रुवीय प्रदेशों में जाएंगे तो वह स्थान राजस्थान में लगा हुआ है, आपका सबसे बड़ा वही है रेगिस्तान, जहां आपकी कटीली झाड़ियां अधिक होंगी। यदि आप ध्रुवीय प्रदेश में जाएंगे तो वह स्थान आपको अत्यधिक ठंडा मिलेगा। यहाँ बहुत ही सीमित प्राकृतिक वनस्पतियां मिलती हैं वनस्पतियां मिलती हैं। यहाँ केवल काई, लाइकेन एवं छोटी झाड़ियां पाई जाती हैं। ये अल्पकालिक ग्रीष्म ऋतु के दौरान विकसित होती हैं। इसे टुंडा प्रकार की वनस्पति कहा जाता है। ये वनस्पतियां यूरोप, एशिया एवं उत्तरी अमेरिका के ध्रुवीय प्रदेशों में पाई जाती हैं।
यहाँ के जानवर के शरीर पर मोटा फर एवं मोटी चमड़ी होती है, जो उन्हें ठंडी जलवायु में सुरक्षित रखे रखते हैं। यहाँ पाई जाने वाले कुछ जानवर सील, वालरस, कस्तूरी बैल, ध्रुवीय उल्लू, ध्रुवीय भालू, बर्फीली लोमड़ी आदि। सलीमा के पिता ने उसे कुछ घने वनों के चित्र दिखाए। कुछ चित्रों में सलीमा ने देखा कि लोग वृक्षों को काटकर वनों को साफ कर रहे हैं। उसके पिता ने बताया कि स्थानीय लोग कृषि एवं आवास के लिए स्थान चाहते हैं, इसलिए उन्होंने वनों को साफ कर दिया। सलीमा सोचने लगी कि अगर वनों को साफ कर दिया जाता है तो वन्य जीव कहाँ जाएंगे? क्या ये पुनः वैसे ही बने पाएंगे? अगर लोग इसी प्रकार पेड़ों को काटते रहे तो भविष्य में पर्याप्त ऑक्सीजन, जलवाष्प, लकड़ी, फल, मेवे आदि मिल पाएंगे। क्या आपने ऑक्सीजन हम लोगों ने पढ़ा था वायु के बारे में, तीसरे चैप्टर में पढ़ा था, नहीं फोर्थ चैप्टर था जो हमारा, उसमें हम लोगों ने वायु के बारे में पढ़ा था। उसमें लिखा हुआ था, आपने याद हो आप लोगों को तो उसमें लिखा हुआ था कि अगर हम प्रकृति से जब तक छेड़छाड़ नहीं करते हैं या उसे कोई हानि नहीं पहुंचाते हैं, हमारे लिए सब नॉर्मल रहता है। जैसे ही हम उससे छेड़छाड़ करते हैं हमारे लिए समस्या बन जाती है। ठीक है, क्योंकि प्रकृति अपने आप में संतुलन बनाने की बहुत शक्तिशाली है, उसमें शक्ति है कि वो अपने आप को संतुलित कर सकती है, लेकिन जब तक हम लोग उसमें हमें उससे दूर ही रहना चाहिए। ये आपके विभिन्न स्थल हैं, विभिन्न प्रदेशों में घास विभिन्न नामों से जाने जाते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आपके यूपीपीसीएस और ias में बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। उष्णकटिबंधीय घास स्थल पूर्वी अफ्रीका में इसे सवाना कहते हैं, ब्राजील में इसे कंपोस कहते हैं, वेनेजुएला में इसे लानोस कहते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के स्थल अर्जेंटीना में इसे पेम्पास कहते हैं, उत्तरी अमेरिका में प्रेरी कहते हैं, दक्षिणी अफ्रीका में इसे बेल्ट कहते हैं, मध्य एशिया में इसे स्टेपी कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में इसे डान कहते हैं। ठीक है, ये आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस दिए गए, अभ्यास के लिए लगा लेना। ठीक है, अगर आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ते हैं मन लगाकर तो मुझे लगता है सब आप कहीं आपको दिक्कत नहीं आएगी। इसकी टेली वो पी डी एफ आपकी टेलीग्राम चैनल पर डली हुई है, वहां से निकाल लीजिए। ठीक है, तो ये आपका छठवां चैप्टर था। सातवें चैप्टर में हम लोग बात करेंगे मानवीय पर्यावरण, बस्तियां, परिवहन एवं संचार व्यवस्था को देखेंगे हम। ठीक है।